नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। bihar की सियासत में JDU की टूट का स्क्रिप्ट जारी हो चुका है, जहां स्क्रिप्ट लिखी जा चुकी है और 20 फरवरी के बाद पार्टी में एक बड़ा भूचाल आ सकता है। ऐसा इसीलिए क्योंकि Upendra Kushwaha 20 फरवरी को मीटिंग बुला रहे हैं और इसी बात का इंतजार पार्टी आला कमान कर रही है, जिसके बाद वो Upendra Kushwaha को पार्टी से दरकिनार कर बाहर का रास्ता दिखा देगी। JDU में इन दिनों कुछ भी ठीक नहीं। नीतीश कुमार के बेहद खास और भरोसेमंद करीबी माने जाने वाले Upendra Kushwaha अब उनसे दूर हो चुके हैं। दोनों के बीच दरार आ चुकी है, जहां JDU दो फाड़ में नजर आ रही है। अब देखना यह है कि ये जो टूट का स्क्रिप्ट लिखा गया है, क्या वो कहानी 20 फरवरी के बाद रची जाएगी, जानते हैं। दरअसल JDU के लिए अगले कुछ महीने ही बहुत महत्वपूर्ण है। पार्टी का आरजेडी में विलय होगा या पार्टी में टूट, इसे लेकर राजनीतिक गलियारे में किस कई प्रकार के कयास लगाए जा रहे हैं। JDU संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष Upendra Kushwaha के प्रकरण को लेकर पार्टी के भीतर जिस प्रकार घमासान मचा हुआ है, उसे देखकर ये कहना गलत नहीं होगा कि आने वाले दिनों में नीतीश कुमार को पार्टी के भीतर कुछ अप्रत्याशित घटनाएं देखने को मिल सकती है। गौरतलब है कि JDU संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष Upendra Kushwaha ने पार्टी के कार्यकर्ताओं के नाम एक खुला पत्र जारी किया है। पार्टी नेतृत्व से नाराज चल रहे Upendra Kushwaha ने कार्यकर्ताओं के साथ आगामी 19 और 20 फरवरी को एक बैठक कर अपनी बात रखने के साथ कार्यकर्ताओं की राय जानना चाहते हैं। उन्होंने कार्यकर्ताओं के नाम खुला पत्र लिखा और कहा, पार्टी आंतरिक कारणों से रोज कमजोर हो रही है। Upendra Kushwaha का ये मानना है कि महागठबंधन की सरकार बनने के बाद JDU का जनाधार काफी तेजी से घट रहा है। उन्होंने कहा कि नवंबर दिसंबर में हुए उपचुनाव के परिणाम इसका जीता जागता उदाहरण है। इसके अलावा Upendra Kushwaha ने कहा कि आरजेडी के साथ पार्टी नेतृत्व में कोई खास डील की है। संभवतः उस डील में JDU का राष्ट्रीय जनता दल में विलय करने पर भी सहमति बन चुकी है। Upendra Kushwaha ने कहा कि जिन कार्यकर्ताओं ने पार्टी को खून पसीने से सींचा है, उन कार्यकर्ताओं को जबरन उसी पार्टी के लिए काम करने को मजबूर किया जा रहा है, जिसके खिलाफ वर्षों तक कार्यकर्ताओं ने लड़ाई लड़ी है। Upendra Kushwaha के इस पहल पर यह देखना दिलचस्प होगा कि क्या 19 और 20 फरवरी को उन्होंने जो बैठक बुलाई है उसमें पहुंचने वाले JDU कार्यकर्ता की संख्या क्या होती है और क्या Upendra Kushwaha उस दिन पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ को साथ लेकर JDU छोड़ने का ऐलान कर सकते हैं। JDU प्रदेश अध्यक्ष उमेश सिंह कुशवाहा ने Upendra Kushwaha के द्वारा 19 और 20 फरवरी को पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ बैठक पर कटाक्ष किया है। उन्होंने Upendra Kushwaha को नसीहत देते हुए कहा कि अभी वो पार्टी के एक सदस्य मात्र है। जदयू प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि हाल के दिनों में प्रखंड से राष्ट्रीय अध्यक्ष तक संगठन का चुनाव हुआ है, लेकिन उसके बाद अभी तक ना तो प्रदेश और ना ही राष्ट्र कमेटी जारी की गई है। इसलिए Upendra Kushwaha महत्वाकांक्षा के अतिरेक में अव्यवहारिक और अनर्गल बयानबाजी कर रहे हैं, जो उनके राजनीतिक जीवन के ताबूत में अंतिम कील साबित होगा। उमेश सिंह कुशवाहा ने कहा कि जदयू जनता की पार्टी है जिसे नीतीश कुमार ने खड़ा किया है। Upendra Kushwaha कितनी अवसरवादी है ये बताने की जरूरत नहीं है। वो कहां कहां गए, अपनी पार्टी बनाए और इस बार यहां आने के बाद पार्टी को ही कमजोर करने का काम किया। जदयू प्रदेश अध्यक्ष ने यह भी कहा कि Upendra Kushwaha अब हमारे संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष नहीं है, इसलिए उनको मीटिंग बुलाने का कोई अधिकार नहीं है। उमेश सिंह कुशवाहा ने यहां तक कहा कि अगर Upendra Kushwaha संसदीय दल के अध्यक्ष होते तो भी उन्हें यह अधिकार नहीं था। जदयू में टूट की स्क्रिप्ट तो लिखी जा चुकी है, क्योंकि Upendra Kushwaha के खिलाफ पूरी पार्टी खड़ी हो चुकी है, पार्टी के शीर्ष नेतृत्व खड़े हो चुके हैं। Upendra Kushwaha की मीटिंग का इंतजार किया जा रहा है और 20 फरवरी के बाद ये साफ हो पाएगा कि क्या जदयू बिखरती चली जाएगी और उसे कोई समेट नहीं पाएगा, या नीतीश कुमार अपने वोट बैंक को बचाने के लिए और अपनी पार्टी को बचाने के लिए कोई बड़ा खेल कर जाते हैं। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। नमस्कार।